हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार और welcome to my channel. ये जो मटर आप देख रहे हैं ये करीब 5 किलो मटर थी और इसे जब मैंने छीला तो ये 4 किलो करीब रह गई है। तो मैं आज आपसे इस वीडियो में मटर को फ्रोज़न करना चाह रही हूँ, तो सोचा कि आपसे शेयर करती हूँ वीडियो। तो ये मटर को मैंने बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया है, देख लिया है कि कहीं कुछ ख़राब मटर तो नहीं है या कुछ कीड़ा वगैरह तो कुछ भी नहीं है। अब मैंने क्या किया है, एक ये भगोना ले लिया है, इसमें पानी गर्म करने के लिए रख दिया है और इसमें करीब 1 से 1.5 चम्मच मैं नमक डाल दूँगी। तो जब हमारा पानी बॉयल होने लगेगा, मैंने अभी ढक दिया है इसको ताकि ये जल्दी से बॉयल हो जाए। और ये देखिए बॉयल होने लगा है। तो अब मैं इसमें क्या करूँगी, ये मटर डाल दूँगी। तो पूरी मटर तो नहीं आएगी क्योंकि भगोना छोटा है और हिसाब से मटर जब हम इसमें डालेंगे तो नहीं बन पाएगी, इसीलिए है ना मैं आधा मटर डाल रही हूँ, फिर आधा बाद में उबालूँगी। तो इसे हमें ज़्यादा बॉयल तो नहीं करना है। पानी हमारा अच्छे से उबलने लगा है, इसमें मटर हम डालेंगे और मटर को तब तक उसमें उबालेंगे जब तक ये मटर धीरे धीरे ऊपर नहीं आ जाती है। जब ये मटर धीरे धीरे करके सारी मटर ऊपर आ जाएगी तो मतलब हो गया है। सिर्फ 2 से 3 मिनट ही लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ऐसी मटर को ना हम फ्रोज़न करके करीब साल भर के लिए आराम से खा सकते हैं। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए मटर ऊपर आने लगी है, उबलते उबलते मटर ऊपर आने लगी है। तो मैंने क्या किया, साइड में एक बाउल ले लिया है और उसमें है ना मैंने बर्फ़ डाल ली है। तो क्या है, जब ये मटर ऊपर आ जाएंगी तो इसके बाद हमें इसे तुरंत निकाल के और बढ़िया चिल्ड वाटर में है ना मटर को डालना है। इससे डालने से ये होगा कि इसकी जो प्रोसेस है ना, क्योंकि मटर बहुत गर्म होती है निकलने के बाद, तो वो ठंडी जल्दी हो जाएगी और दूसरा उसकी प्रोसेस वहीं पर थम जाएगी, मतलब मटर हमारी ज़्यादा बॉयल नहीं होगी। तो इस मटर को निकाल के मैं यहाँ पर डाल दे रही हूँ और नेक्स्ट मटर को मैं इसी पानी में दोबारा डाल दूँगी। और ये जो बर्फ़ का पानी है ना, इसमें हमें ज़्यादा देर नहीं, सिर्फ 1 मिनट के लिए रखना है ताकि मटर हमारी नॉर्मल हो जाए। और इसे भी मैं निकाल के यहाँ छलनी में डालते जा रही हूँ ताकि उसका पानी ना पूरी तरीके से निकल जाए। और ये मटर देखिए कलर ही चेंज हो गया है, एकदम ग्रीन हो गई है मटर। अब ये जो पानी है, अब इसी में मैं बाकी की मटर को डाल देती हूँ। तो ये पानी बस हमें 2 बार ही यूज़ करना है। और अभी इसमें नमक थोड़ा कम हो गया होगा क्योंकि मटर निकलने के बाद, तो मैं थोड़ा सा नमक इसमें मैंने और ऐड कर दिया है। और देखिए मटर का कलर एकदम बिल्कुल डार्क ग्रीन हो गया, कितनी सुंदर दिख रही है, जबकि पहले कुछ और कलर था। पानी इसका पूरा निकल चुका है। तो मैंने क्या किया, डाइनिंग पे एक कपड़ा फैला दिया है, साफ़ कपड़ा लेना है हमको, और उस पर मैंने इसको फैला दूंगी। और करीब 2 से 3 घंटे ना हमें इसको इसी टाइप से फैला देना है ताकि इसका पानी पूरा सूख जाए और इसके बाद ही हम इसे रखेंगे फ्रिज में। लेकिन फ्रिज में जो मैं तरीका आपको बताऊंगी ना, वो तरीका शायद आपने आज तक देखा नहीं होगा, क्योंकि सब लोग अपने अपने तरीके से फ्रोज़न करते हैं और मैं आपको एक नया तरीका बताने वाली हूँ कि हम कैसे उसे है ना फ्रिज में रखेंगे कि वो लंबे समय तक चलेगी।
अब ये मटर का पानी पूरा सूख चुका है। ये मटर मैंने यहाँ पर किचन में ले आई हूँ क्योंकि मैं आपको अब बताती हूँ कैसे करेंगे। तो देखिए मेरे पास इस टाइप की कुछ पॉलीथीन रखी हुई थी और ये करीब 2-3 साल से रखी, क्योंकि मैं हर साल करती हूँ, करीब 15-16 साल हो गए मुझे मटर फ्रोज़न करते हुए। तो ये पॉलीथीन ही मुझे अच्छी बेस्ट लगती है। आजकल तो ज़िप वाली भी आने लगी है। तो आप क्या करेंगे कि हम है ना एक मोमबत्ती ले लेंगे और मोमबत्ती को जला लेंगे। इसके बाद मैं है ना इस पॉलीथीन में मटर डाल लूँगी। मटर डालने के बाद मैं आपको बताती हूँ कि हमें क्या करना है मोमबत्ती से। हालांकि आप लोग समझ तो गए ही होंगे कि क्या करना है। क्या है, आप चाहे तो इसे एयर टाइट कंटेनर में भी रख सकते हैं बढ़िया भर के, और ये ज़िप वाली जो आती है पॉलीथीन उसमें भी रख सकते हैं ज़िप लॉक से। लेकिन मेरे पास ये रखी हुई थी, इसीलिए मैंने ज़िप लॉक वाली पॉलीथीन नहीं ख़रीदी है, तो मैं इसे ही यूज़ कर रही हूँ। अब हमें मोमबत्ती में ना इस टाइप से इसे घुमा, बस जल्दी से इस टाइप से आगे पीछे ले जाना है। तो ये देखिए तुरंत ये बिल्कुल लग जाती है। और हमें ना थोड़ा सा गैप छोड़ना है पॉलीथीन और मटर के बीच में, ताकि अगर कुछ वो मतलब एयर वगैरह है तो वो निकल जाए। ये देखिए ये पूरी अच्छे से लॉक हो गई है। अब ये जो इसका एक्स्ट्रा जो पार्ट होता है ना पॉलीथीन का, उसे हम है ना काट सकते हैं। तो बस 2-3 बार आप देख लीजिए कि ये अच्छे से पैक हो गई है कि नहीं। देखिए बढ़िया से हो गई है। और उसके बाद हम उसका एक्स्ट्रा पार्ट को कैंची से काट देंगे, ये जो दिख रहा है। मैं क्या करती हूँ, हम लोग 4 ही मेंबर हैं घर में, 2 बच्चे और हस्बैंड वाइफ, तो मैं छोटे-छोटे पैकेट बनाती हूँ ताकि एक पैकेट एक ही बार में यूज़ हो जाए, क्योंकि अगर इसे हम खोलेंगे तो फिर रखेंगे तो ख़राब होने का डर रहता है। इसीलिए जितनी हमारी रिक्वायरमेंट होती है उस हिसाब से हमें पैकेट बनाना चाहिए। तो मैं छोटे-छोटे पैकेट बनाती हूँ और कुछ पैकेट बड़े बनाती हूँ, जैसे कि कभी मेहमान आ गए घर में या मान लो कुछ फंक्शन है और हमें ज़्यादा क्वांटिटी में मटर चाहिए, तो इस टाइप से मैं ज़्यादा मटर के पैकेट भी बना लेती हूँ। तो ये ज़्यादा मटर वाला मैं उस समय खोलती हूँ और छोटा वाला हमारा डेली यूज़ में चलता है। इसे भी इस टाइप से करना है। और ये ज़रूरी नहीं है कि ये पतली वाली ही पॉलीथीन आपके पास हो, मैं आपको एक और पॉलीथीन दिखाती हूँ, आप उसका भी ना ये पैकेट बना सकते हैं। उसे बिल्कुल एयर टाइट आपकी ये पॉलीथीन हो जाएगी और मटर एकदम इसमें है ना सेफ़ रहेगी। तो ये मैंने एक छोटा पैकेट बना लिया है, एक बड़ा ये आपको दिखाया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि एक और मेरे पास देखिए ये एक पॉलीथीन है। डी मार्ट में तो हम लोग जाते ही रहते हैं, सामान हमारा ग्रोसरी वगैरह आता है, तो ये मोटे वाले जो पॉलीथीन होते हैं, ये मेरा रेड चिली का पैकेट था, मैंने लाल वाली मिर्च लेकर आई थी। तो देखिए अब मैं उसी में आपको बता रही हूँ। ये वाली तो और मजबूत रहती हैं पॉलीथीन, तो इसमें भी हम है ना स्टोर कर सकते हैं। बस इसे भी आप इस टाइप से डबल या अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो रख लीजिए। तो ये पॉलीथीन भी बहुत अच्छा यूज़ होता है इन पॉलीथीन का। इसे भी मैं है ना मोमबत्ती से इस टाइप से करके और इसे भी लॉक कर लूँगी। मैं आप लोगों को रिमाइंड कराना चाहती हूँ कि जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन पे प्रेस करके मेरे नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेंगे, उसे दबा दीजिए। बस ये वाली पॉलीथीन ना थोड़ा ज़्यादा टाइम लेती है, मतलब वो पतली वाली को तो बस हम आगे पीछे करते हैं, इसको थोड़ा सा रुक के हमें मतलब मोमबत्ती के आगे घुमाना पड़ता है और ये भी बढ़िया अच्छे से लॉक हो जाती है। ये देखिए पैकेट बन गया है। अगर आपके पास ऐसी पॉलीथीन है ना तो उसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। अब इसका भी एक्स्ट्रा पार्ट मैं काट दूंगी। तो ये इस टाइप से भी आप बना सकते हैं अगर हमारे पास दूसरा कोई आइटम नहीं है या एयरटाइट कंटेनर नहीं है तो। अब मैं सारे पैकेट ये है ना बना के रख लूँगी मटर से। तो सारे ही पैकेट देखिए मेरे बन गए हैं। कुछ मैंने बड़े बनाए हैं, ये जैसे हैं 2-3, और कुछ मैंने सारे छोटे बनाए हैं। 3 पैकेट बड़े और फिर एक ये उससे छोटा और फिर सारे छोटे बना लिए हैं पैकेट। तो करीब ये 3.5-4 किलो मटर होगी छिलके निकालने के बाद, उससे मेरे इतने पैकेट हो गए हैं। अब मैं इसे ना फ्रिज में रख देती हूँ। तो मैं इसे ले आई हूँ फ्रिज में और ये बड़ा वाला फ्रिज है मेरे यहाँ, तो इसका जो डोर का एरिया था यहाँ पर है ना जगह खाली थी, तो यहीं पे मैं इसे स्टोर कर दे रही हूँ। और इतनी मटर ना मेरी साल भर आराम से चलती है। तो अगर आपको तरीका पसंद आया हो या वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक तो कर ही दीजिएगा, और जो लोग पहली बार देख रहे हैं वो लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये आपको तरीका कैसा लगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye and take care.